So in today's video, we are going to know about some tools which will help you a lot in your freelancing as well as in your online business. So basically, यह सब जो tools है, वो मदल करती है आपके अपके clients एक अच्छी communication के लिए, आपके important data को store करने के लिए, या फिर आपके services को promote करने के लिए. Overall देखा जा, तो अगर आप इन tools का अच्छे से इस्तेमाल करते हो, तो आप इनकी मदद से अपने business को एक अच्छे level पल पहुँचा सकते हो. So hi everyone, this is Manish Kumar and welcome back to Ernest Point. So अगर आपको freelancing, money making, या फिर digital marketing जैसे topics पर जहरा सभी interest हो, तो हमारी इस चैनल को subscribe करें. क्योंकि आपको इन पर मिलती है इन इस related धेर सारी वीडियो जो मिदद करते हैं आपको online earning करने में. और साथ ही अगर आप हमारी चैनल को subscribe करते हैं, तो आपकी हो जैसे मुझे पिलेगा एक मौगा आपने छोड़े चैनल को grow करने का. इसलिए हमारी चैनल को subscribe करें. So चलिए आज की इस वीडियो को सुरू कर लेते हैं. So the first tool which you can use is Google services, जिसमें आपको Google धेर सारी services प्रोवाइड कराता है, जैसे की Gmail जो की एक free mail service है, या फिर Google Drive जो की एक free cloud service है, in which you get about 15 GB storage, जहां पर आप अपने important data और documents को store कर सकते हो. Google आपको इसी तरह की और भी धेर सारी services प्रोवाइड कराता है, जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो. So the tool number 2 which you can use is designing tools like anwar.com. So अगर आप एक freelancer हो या फिर अगर आप digital marketing करते हो, तो आपको पता होगा कि आपके लिए designing tools कितने important होते हैं. और अगर आपको designing tools के बारे में नहीं पता है, तो मैं आपको बतला दूँ कि designing tools ऐसे tools होते हैं, जिनकी मदद से आप graphics को design कर सकते हो. For example, Photoshop. But Photoshop को सीखना थोड़ा मुस्किल है, but no doubt अगर आप इसे सीख लेते हो, तो आप इस पर अच्छा काम कर सकते हो. But अगर आप एक ऐसे tool को ढूण रहे हो, जिसे सीखना भी आसान हो, और जिस पर आप धेर सारी चीज़ों को design कर सेगे, तो मैं आपको canva.com recommend करूँगा. क्योंकि आप इस पर Instagram की post design कर सकते हो, marketing purpose के लिए teaser design कर सकते हो, किसी product के लिए poster design कर सकते हो, या फिर अगर fiber.com पर काम करते हो, तो आप वहाँ पर fiber geek की images भी बना सकते हो. यहाँ पर आपको free की धेर सारी templates मिल जाएगे, जिनका आप इस्तिमाल कर सकते हो. The third tool जिसका आप इस्तिमाल कर सकते हैं, वो social media platforms, just like Facebook या फिर Instagram. आप इन platforms का इस्तिमाल अपने products या फिर services को promote करने के लिए कर सकते हैं, जो कि इनका best use होगा. बस ज़रूत होगी आपको इन पर एक professional account create करने की. तो बढ़ते हम अपने next tool की तरब, जिसका नाम है Grammarly. तो जैसे कि नाम से इंग पता चल रहा है, यह हमारे तवारे लिखे के टेक्स्ट में होई grammatical mistakes और साथी spelling mistakes को point out करता है, और साथी उसमें सुधार करने के लिए suggestions भी देता है. आप इसका इस्तिमाल अपने client से chatting के time कर सकते हो, ताकि आप उनसे professional ढंग से बात कर सको. And the fifth tool जिसका आप इस्तिमाल कर सकते हैं, वह है video chatting tools. आप इनका इस्तिमाल भी अपने client से video chatting के लिए कर सकते हो, और उनसे अच्छे डंग से deal कर सकते हो. Video chatting के लिए भी आपको धेर सारी applications मिल जाएंगे. So, यह थे कुछ tools जिनका अगर आप अच्छे से इस्तिमाल करते हो, तो आप definitely अपने business को एक अच्छे level पर पहुचा सकते हो. So, आज की वीडियो के लिए इतना है, कर आपको आज की वीडियो पसंद रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चनल को सब्सक्राइब करते हो, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करते हो, ताकि आपको मेरी आगे आने वाली वीडियोस की update time to time मिलती रहे. तो चली मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में.